वेलकम है आप सबका हमारे YouTube channel entire educationist पर। सो एक गुड न्यूज है Jammu and Kashmir 10th pass candidates के लिए क्लास फोर्थ वैकेंसीज एडवर्टीज हुए हैं। सो कौन से पोस्ट्स है, कैसे आपको Apply करना है, कब से आप Apply कर सकते हैं, कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। सो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आपको इस तरह के अपडेट्स सबसे पहले मिले। और अभी तक अगर आपने हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाके आप व्हाट्सएप ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिए, जहां से जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स चल रहे हैं उनकी फ्री कोचिंग आपको कराई जाती है, free material, free mock test, सब कुछ फ्री प्रोवाइड किया जाता है। सो व्हाट्सएप ग्रुप आप जरूर ज्वाइन कीजिए। सो नोटिफिकेशन की बात करें, क्लास फोर्थ वैकेंसीज यहाँ आउट हुए हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज। तो यहाँ पे Education Qualification की पहले बात करें तो for the post of process server the candidate must have passed 10+2। यहाँ पे दो तरह के पोस्ट्स एडवर्टीज हुए हैं। पहला है प्रोसेस सर्वर और इसके लिए आपके पास 12th पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। सो नेक्स्ट पोस्ट है ऑर्डरली का, इसके लिए आपके पास मैट्रिक पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। सो ये है Education Qualification और कौन-कौन से Apply कर सकते हैं। यहाँ पे एलिजिबिलिटी है, the candidate must be a domicile of Union Territory of Jammu and Kashmir and shall possess the domicile certificate. So आपके पास Jammu and Kashmir की वैलिड डोमिसाइल सर्टिफिकेट होनी चाहिए। और Age Limit की बात करें तो the minimum age and maximum age shall be same as prescribed by the government in terms of civil service regulations, यानी कि आपकी एज मिनिमम 18 साल की होनी चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पे 40 इयर्स अगर आप ओपन मेरिट से बिलोंग करते हैं और 43 इयर्स अगर आप, अ, किसी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे एससी है, एसटी है, इनके लिए यहाँ पे 3 साल की रिलैक्सेशन दी गई है। सो यहाँ पे, अ, Last Date और स्टार्ट डेट की बात करें तो date for commencement of submission of online applications 10 अक्टूबर 2024 से आप इस वैकेंसी के लिए Apply कर सकते हैं। और Last Date की बात करें तो 31 यानी 31 अक्टूबर इसका Last Date रहने वाला है। अभी इसके फॉर्म्स चल रहे हैं, आप जाके इसके लिए Apply कर सकते हैं। तो यहाँ पे, अ, डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से रिक्वायर्ड है, तो एक, अ, जो क्वालिफिकेशन है Education Qualification की सर्टिफिकेट वो आपको रखनी है, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट आपको रखनी है मैट्रिकुलेशन की, इसी तरह डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको साथ रखनी है, आधार कार्ड भी आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ रखना है। तो यहाँ पे सिलेक्शन की बात करें तो the candidate shall have to undergo an interview viva voce in order to determine the suitability and knowledge and the selection of the candidate. So यहाँ पे कोई भी एग्जाम नहीं होगा इसके लिए, written exam, so no exam. यहाँ पे सिर्फ आपको, वाइवा वॉइस और इंटरव्यू यहाँ पे आपको देना है और इंटरव्यू पे सिलेक्ट इंटरव्यू बेस पे ही आपकी सिलेक्शन की जाएगी। सो, यहाँ पे पोस्ट्स की बात करें, नंबर ऑफ पोस्ट्स कितने हैं और किसकी तरफ से ये पोस्ट्स आए हैं, तो ये नोटिफिकेशन आप देख लीजिए। Filling up of vacancies of class fourth posts district grade. So यहाँ पे पोस्ट्स मैंने आपको बता दिए कितने पोस्ट्स हैं, नेम ऑफ द पोस्ट, पहला पोस्ट है प्रोसेस सर्वर, और Salary की बात करें तो यहाँ पे आपको 19,900 से लेकर 63,200 Salary मिलने वाली है। नंबर ऑफ पोस्ट्स ओनली 4 है। यहाँ पे ओपन मेरिट के लिए 2, एससी के लिए 1, एसटी के लिए 1, एसटी सेकंड के लिए कोई भी नहीं, आरबीए ओबीसी के लिए भी कोई पोस्ट नहीं है। दूसरा है ऑर्डरली और Salary आपको मिलने वाली है 14,800 से लेकर 47,100। नंबर ऑफ पोस्ट 3 है, ओएम के लिए 2 पोस्ट है और एससी के लिए 1, बाकी किसी भी कैटेगरी के लिए कोई भी पोस्ट नहीं है। सो यहाँ पे मैंने आपको डेट भी बता दिया, Age Limit भी, Education Qualification भी, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको साथ रखने हैं और Apply डेट क्या है, Last Date क्या है। सो आप जाके इस पोस्ट के लिए Apply कर सकते हैं। यहाँ पे ये notification principal district and session जज बांडीपोरा की तरफ से आई है। क्लास फोर्थ वैकेंसीज है और डेट भी आप देख सकते हैं। इसी तरह Jammu and Kashmir के लिए हर एक डिस्ट्रिक्ट के लिए ये वैकेंसीज आने वाली है। डिस्ट्रिक्ट वाइज ये रिलीज होते हैं। जो ही और किसी डिस्ट्रिक्ट के लिए ऐसी नोटिफिकेशन रिलीज होती है हम आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स के थ्रू और अपनी चैनल पे अपडेट करेंगे। सो फर्दर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए इन पोस्ट्स के रिगार्डिंग नीचे comment सेक्शन में आप पूछ सकते हैं या हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करके आप डायरेक्टली हमें टेक्स्ट कर सकते हैं। सो आई होप कि वीडियो आपके लिए यूजफुल साबित हो। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। Till then take care.